हम सभी के घर में अक्सर खाने में डाल चावल बनते ही बनते हैं और किती बार ऐसा होता है कि डाल और चावल दो नहीं बढ़ जाते हैं और फिर समझने आता कि इनका हम क्या करें तो आज मैं इस वीडियो में बनाने जा रहे हैं बचें कि दाल और चावल से यानि लेक्टोब नड़म इडली के साथ इस्टेंट सामबर बनाने की रिस्वी को शुरू करते हैं तो यहां पर मैंने लिए दाल और चाबल जो खाने के बाद बच गई है चाल आपके यहां जो बनाये जाते हैं उसी का ही इस्तमाल करें अलग से लाने की जरूत नहीं है यह नॉर्मल राइस है और यह है अधर की दाल अक्सर सभी के घर में तुवर दाल यानि अधर की बनती है लेकिन आप जो भी दाल खाते यानि बच गया है उसी दाल का यूज करें सांबर बनाने के लिए तो चलिए बनाना सुरू करते हैं अब हम लेंगे ग्रेंडर जार और उसमें हम यह चावल को डाल देते हैं और साथ ही हम इसमें डाल देते हैं एक चौथाई कप दहिं अधा कप लिया है सूजी जो हमारे इडली को सौप और मेंदू बरा को बनाएगा क्रिस्पी और साथ ही डाल रही हम मैं इसमें एक चौथाई का चावल का आटे से होगा कि यह इस मिक्सर को एक अच्छी सी बैंडिंग आ जाएगी सभी चीजों को अच्छी से पीस लेंगे जोड़त लगया तो थुरा सा पानी भी डाल सकते हैं और यह मैंने सभी चीजों को अच्छी से पीस लिया है इस तरह से आपको बिल्कुल गाढ़ा सा पीसना है सारे में उसको एक बोल में निकाल लेंगे अब मिक्स में डालेंगे बारी कटा हुआ कड़ी पता एक छोटी चमर डाल देंगे जीरा और नमकस्वात का अनुसार अच्छी से सभी चीजों को मिक्स कर लेंगे इससे हमने मिक्स कर लिया है अब इस मिक्स मेंगे और अधैन मिक्स में निकालेंगे गुज़वोल में मैंने कहाँ था ना कि आपको दो तलव की रेश्पीप बनाना बता हुआँगी तो यहाध्य मिक्स से मैं यह में अ Neither बढ़ा बनाएंगे राधे इस मिक्स से इडली, तो आधा निकाल लिया है मैंने, अब इस मिक्स से हम मेंदुवड़ा बनाएंगे, तो हमें इसमें और भी कुछ चीजे डालनी है, जैसे कि दो हडी मिर्च बारी काट कर लेंगे, और जायेगा बारी काटा हुआ रधनिया, साथी डालेंगे बारी मिक्स कर लिया है, अब जो हम इडली बनाएंगे उस मिक्स में हम थोड़ा सा पानी डाल देते हैं, लगभाग ती चार बड़े चमाच, मिक्स कर लेंगे अच्छे से, मिक्स करने क्वाद इन दोनों को हो धकार रख देते हैं, रेस्ट पर, और बनाते हैं साभर, हम अपनी बची भी डाल से, लेटर बर दाल से साभर बनाने के लिए गैस पर रखेंगे हमें कड़ाई, फ्लेम को मिडियम पर रखेंगे और इसमें डालेंगे एक बरे चमाच ओल, तेल के गरम होते ही हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी जीरा, एक तर्का लेंगे। अब यहां पर मैंने लिए कुछ सब्जी यह जैसे के एंग मेडिय coy में इस तरह से लंबेटवि उप डिव में गूं है? एक चृथाए कप लिया है मैंने लौकी जिसको छटाओ चटाओ चटे समें कट कर लिया है साथ है यहां पर मैंने लिया है चोथाई कप ड्राम स्टिक यह घर में थे तो मैंने ले ली है एक चोथाई कप लिया है सिताफल इससे मैंने छिलके सहित इस तरह से कट कर लिया है आप देखते हैं कि जब भी आप होटेल या धावा से सांभर लेते हैं तो इसमें यह इसी तर बहुत ही स्टेट बनती है यह सांभर टेस्ट में कोई भी आपको डिफेंडिंग लगेगा होटेल की सांभर में और इस में बहुत ही आसान तरीका है सब्जी आमारी हलकी सी भून गई है तो इस टाम हम इसमें डाल देंगे एक बड़े साइच का टमाटर जिसको मैंने इस तर गलना जाये है और यह देखें सभी सब्जी आच्छे से भून गई है अब हम इसमें डालेंगे कुछ मसाली तो सबसे पले में डाल रहे है थोड़ी सी हल्दी तो कि दाल में भी पले से हल्दी डली हुई है एक चोटी चमच धनिया पौडर साथी हमें डाल रहे है चोटी च कर लेंगे और करीब आधी नर्ताख हमें से भूल लेंगे अब हमेंस पर डालेंगे लेटोबर डाल जो बच गई थी और अच्छा से इसे मिक्स कर लेंगे और डाल देंगे हम इसमें करीबदो का पानी क्योंकि सब्जी अभी और पकेगी और सामब थोड़ा पतला ही अच्छा लगता है इसके बाद हम इसमें डालेंगे टैंगी फ्लेवर के लिए दो बड़े चमच इमली का पानी इमली के जगा आपनी बुकरस भी डाल सकते है य आप पने पर सामबर को अच्छे से कांवर को अच्छे से पकने देंगी का पाथ मट उगए हैजिए पनी अन्हें को देख लीची ऑब लगे मरश ऑब ने है प्रदर तो तिल्टों चाहें अग्यागी Meeting अब सामबर तयार है चलिए आप फटा फट से मेंदु बड़ा और इडली बना लेते हैं पर ले इडली वाले बटर को आप इडली के सभी साचे में डाल देते हैं सभी साचे को मैंने ग्रीस कर लिया है ओल से सभी में डाल दे पर बटर को मैंने डाल दिया है सभी साचे में पानी पहले से ही गया फिर मैंने चड़ा दिया है उबलने के लिए सभी प्लेट्स को सावधानी से रखेंगे और कवर करके लगवर 20 मिन तक हमीसे स्टिंग कर लेंगे अब में दूबारा के बटर को देख लेते हैं तो यह गदम सही है अगर आपको यह बैटर थोड़ी गिली लगे तो सुजी की मातर आप इसमें बढ़ा सकते हैं हाथो मों थोड़ा सा अईल लागालेंगे और थोड़ा साम एकस हाथोखो इस तरह से लेकर बल बनाएंगे और हल़के हाथेलीज छे इस तरह से दभादे और बीछ में हम बेलांस इस तरह से होल्द करते हैंगे बेलांस को मेरा अलीशे भी ग्रिस कर्लीosc mango एक दम आसान बिलकुल इस तरह से और सभी में दूबड़ा इसी तरह से त्यार कर लेंगे इस तरह वुलियों से भी वड़े को फोल कर ज़िए इस तरह से तरह से रेडी पटाफ़ट करते हैं इनको हम ठाएं मिडियम होट ओईल में धिरी धिरी करके हम वड़ा डालते जाएंगे फ्लेम को लो मिडियम रखेंगे अभी विलकुल भी वड़े को तच नहीं करेंगे ज़ते कि यह हलके हलके उपर नहीं आ जाए फ्लेम को हाई नहीं करना है कुछ देर बाद एक फोक या चमस से हलका सा कलरते जाएंगे सभी वड़े को और गल्लन कलर आना तर सभी में धिवड़े को फ्राय कर लेंगे बहुती अच्छा कलर आया है में धिवड़े में देखिए इस तर कलर अब इसे निकाल लेंगे और इसे मैं आपको तोर कर दिखना है इसका टैक्स्चर एकदम बढ़ियां सौफ और स्पंजी और उपर से एकदम क्रिस्प अब यहां हमारे इडली ही बनकर तयार है अब यहां हमारे एडली भी बनकर तयार हैं गैस बनकर के से हम बाहर निकाल लेते हैं और सारे एडली को हम कर लेते हैं डिंगोल तो यहाँ पर मैंने सारे एडली निकाल लिये हैं इसका भी टेक्चर आप देख सकते हैं इतने सूपर सॉपर प्रोस पॉंजी बने हैं तो चली अब इन दोनों को सांफर के साथ खुटाफर से करते हैं सब पहले मेंदू बड़ा को सब कर लेते हैं आगयान आपके भी मुन है पानी बहुत ही बड़िया मज़दार बनने हॉली रेस्पी है तो जब ही आपके घर में डाल चोल बच जाए तो सोचे मत बड़ा पड़से इस रेस्पी को बना डालिए इडली को भी मैंने सब कर लिया है तो फ्रंट्स कैसी लगी आज की रेस्पी उमीद करती हैं आपको ये रेस्पी पसंद आई होगी एक वार जरू ट्राय करके देखें अगर अच्छे लगे ये वीडियो तो प्लीज मेरे इंडियो को लाइक, कमेंट, सेर और मेरे चैनल को सब्स्क्राइब करना ना भूलें बाई